Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में और हम बात कर रहे हैं आज प्रमुख भारतीय उपग्रह। तो प्रथम भारतीय उपग्रह की जब बात करते हैं तो बात करते हैं आर्यभट्ट के बारे में। आर्यभट्ट स्वदेशी तकनीक से निर्मित प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को 19 अप्रैल 1975 को पूर्व सोवियत संघ के बैकानूर अंतरिक्ष केंद्र से इंटरकॉस्मस प्रक्षेपण यान द्वारा पृथ्वी के निकट वृत्तीय कक्षा में पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर की ऊंचाई पर सफलतापूर्वक स्थापित किया गया। इसका वजन 360 किलोग्राम था। इस अभियान के तीन प्रमुख लक्ष्य थे: वायु विज्ञान प्रयोग, सौर भौतिकी प्रयोग तथा एक्स किरण खगोलीय प्रयोग। इस उपग्रह में संचार व्यवस्था से जुड़े कुछ प्रयोग किए गए। विशुद्ध रूप से वैज्ञानिक उपग्रह के रूप में विकसित आर्यभट्ट को सक्रिय कार्यविधि मात्र छः माह की निर्धारित की गई थी, परंतु इसने मार्च 1980 तक अंतरिक्ष से आंकड़े भेजने का कार्य किया। उपग्रहों के प्रकार। परिक्रमा पथ पर मापदंडों का आधार पर उपग्रह को चार वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहला, निम्न भूकक्षीय कक्षा, लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट। इस प्रकार के उपग्रह सामान्यतः एक अंडाकार कक्षा में सामान्यतः 200 से 600 किलोमीटर की सीमा में कार्यरत होते हैं। सौर तुल्यकालिक कक्षीय उपग्रह, सन सिंक्रोनस ऑर्बिट सैटेलाइट। इस प्रकार के उपग्रह निकटवर्ती ध्रुवीय कक्षा में उत्तर से दक्षिण की ओर चलते हुए एक निश्चित ऊंचाई 500 से 1000 मीटर पर अपना कार्य करते हैं। जब ये उपग्रह उत्तर से दक्षिण की ओर गुजरते हैं तो पृथ्वी की सतह पर एक कटी हुई फसल के जैसा सुस्थिर सौर दीप्त क्षेत्र दृश्यमान होता है। पी एस एल वी से छोड़ा गया भारतीय सुदूर संवेदन उपग्रह I R S इसी वर्ग में आता है। भूतल्यकालिक उपग्रह जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। यह उपग्रह एक वृत्तीय वृत्ताकार विषुवतीय कक्षा में छत्तीस हजार किलोमीटर की निश्चित ऊंचाई पर 24 घंटे में से एक बार पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं। चूँकि पृथ्वी भी अपनी धुरी पर इतने ही समय में परिक्रमण करती है, अतः ये पृथ्वी के सापेक्ष स्थिर प्रतीत होते हैं। इनसेट श्रेणी के उपग्रह इसी वर्ग में आते हैं। दीर्घवृत्तीय मोलोनिमिया कक्षा, लॉन्ग एलिप्टिकल मोलोनिमिया ऑर्बिट, 504 किलोमीटर से लेकर तीन हज़ार उनतालीस हज़ार आठ सौ चौंतीस किलोमीटर अपूर्व की ऊंचाई पर भ्रमण करने वाले उपग्रह इसी वर्ग में आते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं भास्कर प्रथम। प्रायोगिक पृथ्वी पर्यवेक्षण उपग्रह भास्कर प्रथम को 7 जून उन्नीस सौ उनहत्तर को पूर्व सोवियत संघ के प्रक्षेपण केंद्र बैकानूर से इंटर कॉस्मिक प्रक्षेपण यान द्वारा पृथ्वी से 525 किलोमीटर की ऊंचाई पर पूर्व निर्धारित कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया। इसका लक्ष्य जल विज्ञान, हिमगलन, समुद्र विज्ञान एवं वानिकी के क्षेत्र में भू पर्यवेक्षण अनुसंधान करना था। इसने 1 अगस्त उन्नीस सौ इक्यासी को कार्य करना बंद कर दिया।
भास्कर सेकंड, भास्कर प्रथम के संशोधित प्रतिरूप भास्कर द्वितीय को भी रूसी प्रक्षेपण केंद्र बैकोनूर से ही 20 नवंबर उन्नीस सौ इक्यासी को पृथ्वी से पाँच सौ पचासी किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया तथा इसका घूर्णन कक्षा तल के लंबवत रखा गया। समीर उपकरण के कारण भास्कर द्वितीय द्वारा समुद्री सतह के ताप, सामुद्रिक स्थिति, बर्फ गिरने व पिघलने आदि जैसी अनेक घटनाओं का व्यापक विश्लेषण किया गया। रोहिणी श्रृंखला। रोहिणी उपग्रह श्रृंखला के अंतर्गत भारतीय प्रक्षेपण केंद्र श्रीहरिकोटा से भारतीय प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री द्वारा चार उपग्रह प्रक्षेपित किए गए। इस श्रृंखला के उपग्रहों के प्रक्षेपण का मुख्य उद्देश्य भारत के प्रथम उपग्रह प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री का प्रक्षेपण करना था। इस अभियान का प्रथम एवं द्वितीय प्रायोगिक परीक्षण असफल रहा था। इस अभियान के द्वितीय प्रायोगिक प्रक्षेपण में रोहिणी आर एस वन को 18 जुलाई 1980 को श्रीहरिकोटा से एस एल वी थ्री प्रक्षेपण यान से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। इसी प्रकार रोहिणी आर एस वन भारतीय भूमि से भारतीय प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित प्रथम भारतीय उपग्रह बना। चतुर्थ प्रायोगिक प्रक्षेपण में Rohini R S D two को सत्रह अप्रैल अठारह सौ उन्नीस सौ तिरासी को श्रीहरिकोटा से S L V three D द्वारा डी टू द्वारा सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। इस सफलता ने एस एल वी थ्री को एक प्रमाणिक प्रक्षेपण यान सिद्ध कर दिया तथा भारत को छोटे प्रक्षेपण यानों को विकसित करने वाले देशों को श्रेणी में ला दिया। प्रायोगिक संचार उपग्रह एप्पल। एप्पल भारत का पहला संचार उपग्रह था जिसे भू-स्थैतिक कक्षा में स्थापित किया गया। भारत के प्रथम प्रायोगिक संचार उपग्रह एप्पल को 19 जून उन्नीस सौ इक्यासी को फ्रेंच गियाना के कोरू अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र से यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के एरियन फोर प्रक्षेपण यान द्वारा भू स्थिर कक्षा में लगभग छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया। इस उपग्रह का उपयोग राष्ट्रीय संचार व्यवस्था को आधुनिक बनाने, घरेलू संचार व्यवस्था, रेडियो नेटवर्क, डाटा संप्रेषण, दूर दराज के क्षेत्रों से संचार व्यवस्था स्थापित करने, भू-स्थैतिक कक्षा में उपग्रहों के प्रक्षेपण को तकनीकी का ज्ञान प्राप्त करने तथा संचार के लिए प्रयुक्त C D C band transporter के प्रयोग आदि में किया गया। एप्पल से प्राप्त तकनीक अनुभव ने इस ने इनसेट श्रृंखला के निर्माण एवं विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। विस्तारित रोहिणी उपग्रह श्रृंखला श्वास S R O S S. इस श्रृंखला का उद्देश्य सौ से डेढ़ सौ किलोग्राम वर्ग के उपग्रहों का निर्माण करना था, जिन्हें संवर्धित उपग्रह परीक्षण यान यानी augmented satellite launch vehicle A S L V द्वारा जोड़ा गया था। इस श्रृंखला के तहत चार उपग्रह SRAS one, SRAS two, SRAS three एवं स्रास फोर प्रक्षेपित किया गया। स्रास वन और स्रास टू असफल रहा। भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह इनसेट प्रणाली। भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह प्रणाली अर्थात इनसेट प्रणाली एक बहुउद्देशीय कार्यरत उपग्रह प्रणाली है, जो एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे बड़ी घरेलू संचार उपग्रह प्रणालियों में से एक है। इसका उपयोग लंबी दूरी के घरेलू दूरसंचार, ग्रामीण क्षेत्रों में से उपग्रह के माध्यम सामुदायिक दूरदर्शन के सीधे राष्ट्रव्यापी प्रसारण को बेहतर बनाने, भूस्थित ट्रांसमीटरों के माध्यम से पुनः प्रसारण हेतु आकाशवाणी तथा दूरदर्शन कार्यक्रमों का देश भर में प्रसारित करने, मौसमी संबंधी जानकारी, वैज्ञानिक अध्ययन हेतु भू सर्वेक्षण तथा आंकड़ों से संप्रेषण में किया जाता है। इनसेट प्रणाली अंतरिक्ष विभाग, दूरसंचार विभाग और भारतीय मौसम विभाग, आकाशवाणी तथा दूरदर्शन के संयुक्त प्रयास है, जबकि इनसेट अंतरिक्ष कार्यक्रमों की व्यवस्था, निगरानी और संचालन का पूर्ण दायित्व अंतरिक्ष विभाग को सौंपा गया। इनसेट प्रणाली के प्रथम पीढ़ी में चार उपग्रह इनसेट प्रथम A, one A, one B, one C और वन डी। द्वितीय पीढ़ी में पाँच उपग्रह INSAT two A, two B, two C, two D, two E. तृतीय पीढ़ी में पाँच उपग्रह three A, three B, three C, three D, three E तथा चौथी पीढ़ी में सात उपग्रहों के प्रक्षेपण की योजना बनाई गई। चौथी पीढ़ी के उपग्रह चार ए, चार सी, चार बी तथा चार सी आर का प्रक्षेपण हो चुका है। भारतीय दूर संवेदी उपग्रह प्रणाली भारत के राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन प्रणाली की सहायता से भारतीय दूर संवेदी उपग्रह प्रणाली Indian remote sensing satellite IRS का विकास किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य प्राकृतिक संसाधनों, मृदा, जल, भूजल, सागर, वन आदि का सर्वेक्षण और सतत निगरानी करना है। दूर संवेदी उपग्रह प्रणाली के अंतरिक्ष अंतर्गत पृथ्वी के गर्भ में छिपे संसाधनों के स्पर्श किए बिना प्रकीर्णन विधि द्वारा विश्वसनीय और प्रमाणित जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। इसके तहत उपग्रह में लगे इलेक्ट्रॉनिक्स कैमरों से पृथ्वी पर स्थित वस्तुओं को चित्र लेते हैं और उन उन चित्रों का विश्लेषण से जानकारी प्राप्त करते हैं। दूर संवेदी उपग्रह के प्रयोग से सुदूर संवेदन की प्रक्रिया को एक निश्चित अंतराल के बाद ही दोहराकर किसी स्थान विशेष पर समयानुसार हो रहे परिवर्तनों की बारीकी से अध्ययन किया जा सकता है। वर्तमान में आईआरएस उपग्रह किसी विशेष स्थान पर लगभग प्रत्येक तीन सप्ताह के बाद गुजरता है। इस प्रणाली के तहत प्रक्षेपित किए गए उपग्रह आईआरएस प्रथम A one A, IRS one B, IRS one E, IRS one P two, IRS one C, IRS P four, IRS P six, CONSAT one एवं सेकेंड आदि हैं। नोट, कॉन्सिडेंट प्रथम देश का प्रथम मैपिंग सैटेलाइट है।
मेटसेट भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के तहत भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने 12 सितंबर 2002 को श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान C four polar satellite launch vehicle P S L V C four के माध्यम से देश के पहले मौसमी संबंधी विशिष्ट उपग्रह मेटसेट की भूस्थैतिक स्थानांतरण कक्षा geo stationary transfer orbit G T O में सफलतापूर्वक स्थापित किया। यह पहला मौका था जब किसी भारतीय अंतरिक्ष यान ने एक हज़ार किलोग्राम से अधिक भार के उपग्रह को भूस्थैतिक कक्षा भूस्थैतिक कक्षा से तात्पर्य है कि जिस गति से पृथ्वी घूमती है उसे कोणीय गति से उपग्रह भी घूमेगा, जिसके कारण उपग्रह सदा पृथ्वी के एक विशेष स्थान पर ऊपर स्थिर नजर आएगा। में स्थापित है। इसमें पूर्व सभी उपग्रह केवल ध्रुवीय कक्षा में ही स्थापित किए गए। मेटसेट की कक्षा दीर्घ वृत्ताकार है, जिसमें पृथ्वी से निकटतम बिंदु दो ढाई सौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जबकि अधिकतम दूरी पर स्थित बिंदु छत्तीस हज़ार किलोमीटर की दूरी पर है। यह पहला अवसर था कि जब भारत ने मौसम संबंधी जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए स्वदेशी प्रक्षेपण यान में से विदेशी मौसम उपग्रह प्रक्षेपित किया। इससे पूर्व मौसम संबंधी जानकारियाँ इनसेट श्रेणी के उपग्रहों से प्राप्त की जाती हैं। एसुजेट बीस सितंबर 2004 को सतीश धन सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से शिक्षा कार्य के लिए समर्पित दुनिया में पहले उपग्रह एजुसेट की सफलतापूर्वक भूस्थितिक कक्षा में स्वदेश निर्मित भू स्थानांतरित उपग्रह प्रक्षेपण यान G S L V F zero one की सहायता से स्थापित किया गया। एजुसेट में समावेश की गई नई प्रौद्योगिकी को आई टू के नाम से दिया गया। इसकी जीवन अवधि सात वर्ष निर्धारित है। एजुसेट के माध्यम से शिक्षा से जुड़े कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। एजुसेट के प्रक्षेपित करने वाले प्रक्षेपण यान का निर्माण निर्माण विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर तिरुवनंतपुरम में किया गया तथा एजुसेट का निर्माण इसरो के बेंगलुरु स्थित केंद्र में भी किया गया। जी एस एल वी के यह पहली कार्यात्मक उड़ान थी। हैमसेट P S L V six द्वारा कार्टोसैट प्रथम के साथ ही संचार उपग्रह हैमसेट की एक अतिरिक्त उपग्रह के रूप में पाँच मई 2005 को छोड़ा गया। हैमसेट एक छोटे आकार का उपग्रह है जिसका उद्देश्य देश और विश्व के शौकिया रेडियो ऑपरेटरों को उपग्रह आधारित रेडियो सेवा मुफ्त उपलब्ध कराना है। इसकी जीवन अवधि लगभग दो वर्ष है। Thanks for watching and sharing.